तो आज जिक्र चारों तरफ RPN के इस इस्तीफे का हो रहा है, इस इस्तीफे का। लेकिन आज मैं जिक्र RPN के इस्तीफे का ही नहीं करने जा रहा, बल्कि जिक्र कुछ तस्वीरों का भी करने जा रहा हूं, जो तस्वीरें वाकई दिलचस्प हैं। तस्वीरों का अध्याय शुरू होता है इस तस्वीर के साथ, जिसका मैं जिक्र आपके साथ करने जा रहा हूं। इस तस्वीर पर गौर फरमाएं, यह तस्वीर बेहद दिलचस्प है, जहां पर RPN दिखाई देते हैं और यह तस्वीर इस वक्त सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। इस तस्वीर में है क्या, पहले जरा वो देखिए और फिर एक फहरिस्त भी आपको दिखाऊंगा। वो फहरिस्त भी बेहद खास है, जो कांग्रेस के घर के भीतर से ही हमने तैयार की है। ये देखिए, ये तस्वीर है जहां पर राहुल की टीम के पांच अहम सदस्य जो कभी हुआ करते थे, आज वो एक साथ एक तस्वीर में दिखाई देते हैं। मगर उस तस्वीर की हकीकत क्या है, अब वो भी देखिए, जहां मिलिंद देवड़ा, सचिन पायलट ही सिर्फ इस तस्वीर में वो चेहरे दिखाई देते हैं जो आज कांग्रेस के सदस्य हैं। बाकी ज्योतिरादित्य सिंधिया, जितिन प्रसाद और अब RPN, यानी राहुल को फिर से कमान सौंपने की मुहिम छेड़ने वाले चेहरे ही अब कांग्रेस को अलविदा कह चुके हैं। RPN का मैं जिक्र करूं तो एक और ट्वीट का जिक्र बहुत जरूरी हो जाता है और उस ट्वीट में बेहद दिलचस्प कहानी अब मैं आपको दिखाता हूं। अब ये ट्वीट देखिए, ये ट्वीट है 4 अक्टूबर 2021 का। ये ट्वीट है 4 अक्टूबर 2021 का, जहां किसानों से RPN लिखते हैं, जहां किसानों से जिस तरह का बर्ताव किया जा रहा है वो अक्षम्य है। किसानों की आवाज सरकार सुन नहीं रही है। क्रूरता की सारी हदें पार करते हुए किसानों को गाड़ियों से रौंदा जा रहा है। बेलगाम यूपी पुलिस अगर प्रियंका गांधी जी को रोकने की बजाय उन गुंडों को रोकती तो कल अन्नदाता शहीद नहीं होते। ये लखीमपुरी घटना की जिक्र कर रहे हैं और सीधे तौर पर 4 अक्टूबर को ये बीजेपी को कोसते हुए ये ट्वीट करते हैं और आज बीजेपी का दामन थाम देते हैं। लेकिन मसला आज सिर्फ और सिर्फ इतना भर नहीं है, क्योंकि इस तस्वीरों का जिक्र तो मैं कर ही रहा हूं जो राहुल की टीम के सदस्य हैं, लेकिन एक ट्वीट का जिक्र और भी जरूरी हो जाता है। अब ये ट्वीट देखिए जो कुछ वक्त पहले RPN ने किया। वो ट्वीट किसान और किसानों को कुचले जाने को लेकर बीजेपी को कोसते हुए था। अब ये ट्वीट देखिए जहां RPN लिखते हैं, ये मेरे लिए एक नई शुरुआत है। मैं माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, नरेंद्र मोदी जी, भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी और माननीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी के दूरदर्शी नेतृत्व और मार्गदर्शन में राष्ट्र निर्माण में अपना योगदान देने के लिए तत्पर हूं। और बकायदा लोगो लगा है बीजेपी का, बीजेपी का यह लोगो लगा हुआ है। खैर, अब आगे कहानी को शुरू करते हैं। मसला सीधे तौर पर एडीआर की एक रिपोर्ट का भी है, क्योंकि अभी मैं आपके सामने वो फहरिस्त भी खोलूंगा जहां पर सिर्फ RPN नहीं, जितिन प्रसाद नहीं, ज्योतिरादित्य सिंधिया नहीं, बल्कि कांग्रेस के घर के भीतर चुनाव से पहले पाला बदलने वाले 2014 से 2021 के भीतर 222 चुनावी मैदान में उम्मीदवार बदल चुके। मतलब कि कांग्रेस के चेहरे 2014 से 2021 के दरमियान अपना पाला बदल चुके, उनकी संख्या 222 है, यानी 222 नेता। RPN का मसला, उसका जिक्र मैं आगे करूंगा कि RPN झारखंड के प्रभारी थे, एक ट्वीट भी आपको दिखाऊंगा जहां पर वो कुछ रोज पहले अपनी सरकार यानी कि कांग्रेस और जेएमएम की सरकार में उपलब्धियों का बखान कर रहे थे और दावा कर रहे थे कि जो वादे उनकी सरकार ने किए वो पूरे किए जाएंगे। मंच से बकायदा हेमंत सोरेन के साथ और शिबू सोरेन के साथ तस्वीरें खिंचवा रहे थे। और वही झारखंड जहां पर कांग्रेस के ही पूर्व सांसद, जहां तक मुझे याद है फुरकान अंसारी ने उन पर आरोप लगाया था कि वो मंत्री से वसूली कर रहे हैं, जितने भी मंत्री हैं कांग्रेसी खेमे के उनसे वो वसूली कर रहे हैं। ये आरोप फुरकान अंसारी ने उन पर लगाया था, जो पूर्व सांसद है झारखंड के। आरोप प्रत्यारोप के इतर अब मैं उस फहरिस्त को आपके सामने रखता हूं, फिर एडीआर की रिपोर्ट भी आपको बताऊंगा। फहरिस्त में कैप्टन अमरिंदर सिंह का नाम सामने आता है, जितिन प्रसाद का नाम सामने आता है, नाम सामने आता है नारायण राणे का, इसके साथ साथ नाम सामने आता है अदिति सिंह का। अभी मैं यूपी वाले अलग रखता हूं जो ठीक चुनाव से पहले चेहरे छोड़ के गए, लेकिन इस फहरिस्त में अजय माखन भी दिखाई देते हैं, पेमा खांडू भी दिखाई देते हैं और इसके साथ साथ रीता बहुगुणा जोशी सरीखे नेता भी हैं जिन्होंने कांग्रेस को अलविदा कहा। सिर्फ RPN ही नहीं बल्कि सुमित्रा देव, उन्होंने भी कांग्रेस को अलविदा कहा। यह फहरिस्त लंबी है। अगर uttar pradesh के संदर्भ में मैं बात करूं, uttar pradesh के परिप्रेक्ष्य में बात करूं तो RPN Singh, अदिति सिंह, इसके साथ साथ इमरान मसूद, इमरान मसूद के साथ साथ यूसुफ अली याद होगा आपको, यूसुफ अली ने भी कांग्रेस का हाथ छोड़ा। इसके साथ ललितेश त्रिपाठी जो थे वो भी कांग्रेस को अलविदा कह गए ठीक चुनाव से पहले। uttar pradesh की मैं बात कर रहा हूं। हमजा मियां, हैदर, हैदर खान का भी मैं जिक्र करूं या सुप्रिया, उनका जिक्र करूं, तो ये तमाम ऐसे चेहरे हैं जो uttar pradesh चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस को अलविदा कह गए।
अब एडीआर की रिपोर्ट जिसका मैंने जिक्र किया, एडीआर की रिपोर्ट बताती है कि 2014 से 2022 के दरमियान कांग्रेस का पाला बदलने वाले चेहरों का जिक्र करें या कांग्रेस के हाथ थामकर छोड़ने वालों का, छटकने वालों का जिक्र करें तो उनकी फहरिस्त है 222। 222 नेता चुनावी उम्मीदवारों ने पाला बदल दिया। अब इसके बाद 177 सांसद जिन्होंने कांग्रेस के हाथ को छोड़ दिया, जो मौजूदा सांसद थे, ये 2014 से 2021-22 के दरमियान मैं जिक्र कर रहा हूं, 177 सांसद कांग्रेस का हाथ छोड़ के चले गए। मतलब 7 सालों में 399 ऐसे नेता हैं जिन्होंने कांग्रेस को छोड़ दिया। तो यह आत्ममंथन कांग्रेस को करना होगा कि आज RPN क्यों कांग्रेस को छोड़ के चले गए, और कांग्रेस में जाने और छोड़ने वाले चेहरों के इर्द गिर्द उनके ट्वीट का जिक्र भी होना जरूरी है, जिसका मैंने जिक्र किया था, जो RPN ने अपने ट्वीट में किसानों को लेकर ट्वीट किया था और आज किसानों को कुचलने वाले उनके मुताबिक जिन्होंने किसानों को कुचला, रोंदा, आज उन्होंने उन्हीं की पार्टी को थाम लिया। यही सियासत है। और एक ट्वीट जिसका जिक्र मैंने किया था कुछ रोज पहले, जो ट्विटर, जो टाइमलाइन है RPN सिंह की, आज ये इस्तीफा दिखाई दे रहा है, लेकिन इससे पहले की कुछ तस्वीरों को मैंने देखा, जिन तस्वीरों में जिसका मैंने जिक्र किया था आपको, ये देखिए 29 दिसंबर को बकायदा RPN झारखंड जाते हैं। झारखंड सरकार की जो दूसरी वर्षगांठ थी उसको लेकर बकायदा तस्वीरें खिंचवाते हैं और बकायदा वादा करते हैं। अब ये तस्वीरें देखिए, बकायदा वो वादा करते हैं, RPN की तस्वीरें मंत्रियों के साथ, शिबू सोरेन हैं, हेमंत सोरेन हैं, बकायदा उनके मंत्री भी दिखाई दे रहे हैं, आलमगीर आलम, और ये तमाम मंत्री ऐसे हैं जिनके साथ वो तस्वीर खिंचवा रहे हैं और कह रहे हैं कि कांग्रेस उन वादों को पूरा करेगी जो वादे आपसे किए गए थे झारखंड में, झारखंड के प्रभारी हैं। तो ये सियासत है और सियासत में कांग्रेस को एक के बाद एक झटका मिल रहा है और RPN के इस झटके को कांग्रेस किस तरह से लेती है यह भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि सीधे तौर पर अब वो भाजपाई होने का जिक्र कर रहे हैं। और कुछ तस्वीरों का जिक्र मैंने किया था और उन तस्वीरों में मुझे ये तस्वीरें दिखाई दी जिसमें ये चेहरे भाजपाई हो चले हैं, जहां पर जितिन प्रसाद भी हैं और इसके साथ साथ ज्योतिरादित्य सिंधिया भी हैं। अब उसी कतार में RPN भी खड़े हुए दिखाई देंगे। अब बचे सचिन पायलट और खड़गे साहब। ये सियासत है जिसका मैंने जिक्र किया। और कांग्रेस के घर में, कांग्रेस के भीतर कोहराम मचाने वाले जो राहुल गांधी को नेतृत्व सौंपने की जिद अड़ रहे, जिस जिद कर रहे थे, लेकिन आज वो खुद कांग्रेस को अलविदा कह गए। यही तो सियासत है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।